ऐसे क्या देख रहे हो? वो vicky vidya ka woh wala video जो आजकल वायरल हो रहा है वो मैं नहीं हूँ। I am Vidya.
Vicky और विद्या का वो वाला video आने वाला है तो कब आ रहा है? I just want to clarify, वो वाला विक्की ये वाला विक्की नहीं है।
Hello and welcome to our new video. तो आज हमारे वीडियो में हम एक वीडियो की बात करने जा रहे हैं। क्या आपने वो वाला वीडियो देखा? अरे वो कौन सी वो? अरे vicky vidya ka woh wala video। वेल, विद्या बालन तो सोशल मीडिया में आके कन्फेस कर करके थक चुकी है कि ये विद्या वो विद्या नहीं है। उन्होंने कहा,
हाय, ऐसे क्या देख रहे हो? वो vicky vidya ka woh wala video जो आजकल वायरल हो रहा है वो मैं नहीं हूँ। I am Vidya, but not I am Vidya Balan, not that Vidya. वो कोई और विद्या है जिसके पीछे मीडिया पड़ी है। कल वैसे भी सब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। Just wait and watch.
उधर विक्की कौशल ने भी अलग से अपने इंस्टाग्राम हैंडल में आके कहा कि वो ये वाले विक्की नहीं हैं, क्योंकि ऐसा उन्होंने कहा कि लोग उनसे मैसेज करके पूछ-पूछ के उनको परेशान कर रहे हैं कि उनका वीडियो कब आएगा। तब विक्की ने क्लैरिफाई करते हुए कहा कि ये विक्की प्लीज वाले विक्की है। तो अब आप समझ जाओ।
Hello everybody, I just wanted to clarify something. कुछ दिनों से मुझे बहुत मैसेजेस आ रहे हैं, कॉल्स आ रहे हैं कि यार तुम्हारा वीडियो कब आ रहा है। पहले तो मैं बहुत कंफ्यूज था कि यार कौन से वीडियो की बात कर रहे हैं, but then I asked them finally कि यार कौन सा वीडियो, तो उन्होंने कहा यार वो वाला वीडियो। मैंने पूछा कौन सा, एंड they said यार विक्की और विद्या का वो वाला वीडियो आने वाला है तो कब आ रहा है। I just want to clarify, वो वाला विक्की ये वाला विक्की नहीं है। वो वाला विक्की विक्की प्लीज वाला विक्की है, not me. जिनको समझ में आया ठीक है, जिनको नहीं समझ में आया वो कल तक का वेट कर सकते हैं, उन्हें सब समझ में आ जाएगा।
वेल, ये तो एक बहुत फ्रेश मार्केटिंग टैक्टिक था। हम बात कर रहे हैं मूवी vicky vidya ka woh wala video, जिसके डायरेक्टर है राज शांडिल्य, जिन्होंने बहुत ही बेहतरीन और फनी मूवी ड्रीम गर्ल भी हमें दिया था as a director. Well, film के लीड में है हमारी नेशनल क्रश, और ये कहे कि न्यू नेशनल क्रश जो हाल ही में काफ़ी फिल्मों में नजर आ चुकी है और नजर आने वाली है, तृप्ति डिमरी। और मेल लीड में है राजकुमार राव, जिनकी फिल्म स्त्री 2 का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन थमने का नाम ही नहीं ले रही है। लेकिन फिल्म की एक लीक्ड सीन है जिसमें तृप्ति ब्लू कॉस्ट्यूम में नजर आ रही है, जहां पे वो बहुत ही सेंशुअल भी दिख रही है। वेल, ये एक डांस नंबर सीक्वेंस जैसा लग रहा है।
अब ये नहीं पता कि ये जानबूझ के लीक किया गया है to create some uproar about the movie या फिर गलती से ही अपलोड हो गया है। एनीवे anyway, लेकिन जो भी हो वो ग्लिम्स देख के हमें ज़रूर अच्छा तो लगा। फिल्म का टाइटल सुन के ऐसा लगता है कि ये कोई लीक्ड टेप के बारे में है जो कि बाद में स्कैंडलस हो जाती है और उसी अफला तफली में ह्यूमर का तड़का पैदा होता है। तो फिर देखना तो बनेगा कि ये मूवी अल्टीमेटली है कि स्टोरी लाइन पे, क्योंकि हमें एग्जैक्टली उसके बारे में नहीं पता है अभी तक। वेल, ट्रेलर टीजर आ जाएगा तो कुछ अंदाज़ा तो लगा पाएंगे, तब तक के लिए वेट करना पड़ेगा। लेकिन विक्की कौशल ने जो वीडियो दी है उसमें उन्होंने ये भी कहा है कि आज शायद इस फिल्म का कुछ तो रिलीज़ होने वाला है जिसका हम भी वेट कर रहे हैं। वैसे फिल्म की रिलीज डेट आ चुकी है and that is eleventh October. So eleventh October को ये थिएटर पे आ जाएगी। बट वेट, इलेवेंथ अक्टूबर को आलिया भट्ट की जिगरा भी आ रही है जो कि ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा सेंसेशन क्रिएट कर चुके हैं अपने स्टोरी लाइन से, और उस फिल्म के तो ट्रेलर भी लॉन्च हो चुका है। वेल, आलिया की फिल्म तो एक इंटेंस एक्शन ड्रामा फिल्म है जहाँ पे इम्पेकेबल परफॉर्मेंसेस एंड कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे फॉर श्योर। लेकिन हमें इससे ये तो पता चल गया कि दोनों फिल्में बॉक्स ऑफिस में और थिएटर में क्लैश होने वाली है, मतलब धमाका होने वाला है, मज़ा आ जाएगा। एक तरफ होगा कॉमेडी ड्रामा फिल्म और दूसरी तरफ होगा एक्शन ड्रामा फिल्म, और दोनों के एक्टर्स बहुत ज़बरदस्त है। तो देखते हैं कि कौन सी फिल्म कितनी ऑडियंस अपने तरफ पहले खींच पाती है। ये तो दोनों फिल्म जब रिलीज होगी तभी पता लगेगा। खैर मैं तो इस क्लैश को लेके एक्साइटेड भी हूँ and it will be like an ultimate face off. So get ready for this face off and see you on the next video. This is me Ishita. Do keep loving us and like, share, subscribe to our channel Buzzzooka Reviews.